हेलो अव्रिवान देस इस सुधिर और वेलकम यूटूब चैनल स्टडी विद सुधिर टोड़े वी डिसकस इंपोर्टेंट कुश्चिन आफ चैप्टर सेवन्थ मिन्रेल्स एंड एनर्जी रिसॉर्स जो पिछली जो क्लास थे उसके अंदर हमने जो चैप्टर नुमर 6 थे और आज हम बात करेंगे जो चैप्टर नुमर 7 है हमारे उसके मौस्ट इंपोर्टेंट जो कुश्चिन है उनके बारे में डिसकस करेंगे और असकरता हूँ कि आपको हमारे जो कुश्चिन हो समझ ही आते होंगे आप ये देख सकते हैं कि ये वो कुश्चिन होते हैं जो कि किसी किसी एक्जाम के अंदर आप से पूछे गए थे चोhington हो 2017 का हो या 16 15 जिसके भी एक्जाम the Yup व बीकरओंगा आज इसके अंदर आपको जो कोश्चन भी देखने को मिलेंगे और जो हमरी जो जो क्लास होगे उसके अंदर हम इसका जो मैप हो कराएंगे चलिए सेक्शन ए है वो पांच नमर का जैसे आपको पता है और आप पहला जो कुछन वह आप अपनी स्क्रीन के उपर देख सकते हैं पहला जो कुछन आप वह आता है हमारा वाई आर वाई आर ओल दा आइरेन जो स pend жड़्ट फ्लांट्स अफ इंडिया लोकेटڇज इन पैनी स्ग अंडिया जो प्लेटव हाँ उसके अंदर हमारी जीतने एंड़ और और स्टील जो प्लांट्स हम सभी के नहों पे है यह सेख लोग प्रेटव पे है एसा क्यूं wirklich और हो आपको बता ने हैं नेस्ट आपको जो बुम्बई पुना जो इंडस्ट्रियल जो रीजन है उसकी जो फीचर से वो बताने हैं चलिए नेक्स्ट कुशन जो आता है वो आता है हमारा डिस्क्राइब दा इंपक्ट ओफ लिब्रेलाइजेशन और इंडस्ट्रियल डेवल्मेंट आफ इंडिया जो लिब्र आफ टीट अएंड स्ट्रियल कंपनय आठ जंसेद्पुर जंसेद्पुर में टेट्ट एंड यंडस्ट्रियल जो कंपनی है उसको कोई जो जो फैक्टर हमां बताने है जो उसके responsible हैं उसकी development के लिए responsible है कहां पर जमसेदपूर में क्यों लगी उसकी कोई पांच जो कार्ण हुआ आप बता सकते हैं चलिए अब बात करते हैं सेक्षन बी की जो सेक्षन बी है वो तीन नंबर का है और इसके अंदर भी हम जो मेलनी जो वही कोशन डिक करते हैं जो आते हैं या फिर आने कि उनकी संभावना है है पहला कूशन है वाइज ता सुगर इंडि स्टी ईशें टे कि जो इंडि स्टी है उसको इस इडिले लिए क्यों कहा जाता है यह पहला कूशन था हमारा जो दूसरा तेप material based on base for the petrochemical industries what is the raw material base for the petrochemical industry name the sum products of this industry कि जो पेट्रो जो petrochemical जो इंडस्ट्री पेट्रो कमिकल जो इंडस्ट्री है वो कौन सा जो रा material है उसकी जो production वो करती है और कौन सी जो company जो industry है वो उस पे dependent है यह आपको बताना था चलिए next question जाता है इसके पर नेम्ट त्री सेक्टर अफ कोटे cotton textile इंडस्ट्री कि आपने जो तीन जो cotton textile जो इंडस्ट्री उसके बारे में पड़ना था मेल है है हैं पार लूम है यह सब ही पड़ी होंगी और वो तीनों क्या है एक दूसरे से अलग है उसके बारे में आपको बताना है यह के अंदर है शेकिन्ट पार्ट है पबलेक सेक्टर एंड प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्री देज़िए खरता है आपको धिला है और लास्ट ये qi ऐंड-ई वेंड़ेस बाते हैं कि बात करें सेक्षेन की सेक्षेनпис याव वह So और आपको पता है कि आपके बार जो MC के हो हो वो भी आएंगे तो हम जो MC के हो है उसकी जो सीरीज है वो अलग से स्टार्ट करेंगे अप टेंशन नहीं ले हम आपको MC के हो भी है वो प्रोवाइड करेंगे इसी चैनल पर आप हमारे साथ बने रहें चलिए पहला क्विशन है इंडिया की जो नियों इंडिस्ट्री जो पोलीशी है वो इंडिया के अंदर सबसे पुराना आइरेंड स्टेल प्लांट कौन सा है और नेक्स्ट है एक्स्प्लेइन दा ग्लोबलाइजेशन जो वेस्वी करेंगे वो क्या होता है इसको आपको इसकी जो डेफिनेशन वह आपको देनी है और बस यह थी अगली जो वीडियो है उसके अंदर मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो मैप है वो देखने को मिलेंगे और आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक्यू झाल